हेलो दोस्तों रम्भा कीचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं मतर बनीर बनाने के लिए मैंने एक कराही ली हूं इसमें दो चमस तेल डाल दूंगी इसको हीट होने दूंगी कराही गरम हो गये, तेल गरम हो गया, अब मैं इसमें दो तीन प्याज डालूंगी बढ़ाई को हल्ता बरौन होने तक पखने दूंगी तीन जार गिरीन चिल्ली डालूंगी दो चमस अदराग लुट्स उपगे डियो जार दालों इटा नमक अपने पाल के लुषा जाने बखके इसे 2-3 मेर पिले पफने दूंगे मैं धकन हटा के चेक करूंगी इस टमाटो पिरा सौप हो गया आप इस तरह से एक बार मटर पनीर जरूर बनाख देखेगा प्याज को बराउन नहीं करना है तमाटर प्याज को खोड़ा सा सौप कर लेंगे हमारे प्याज तमाटर सौप हो गए अब मैं इसको थोड़ी थंधा कर लोंगी गाय स्प्रेम आउफ करके मेरे खराय हो चुका था मैं इसको पेश्ट बना ली हूँ मैं सेम कडाही में हीट करके दो चमस तेल डाल दूँगे तेल को हीट होने देंगे तेल हमारे हीट हो चुके हैं उसमें मैं एक चमस देगी मीर्ची डाल दूँगे तरह से चला लूँगे अब मैं याद रख लसून टमाटर के पेश्ट डाल दूँगे अब मैं इसमें दो चमस धनिया पोड़र एक चमस जीरा काली मीर्च के पोड़र आदी चमस हल्दी पोड़र मैं इसको जब तक भूनूँगी जब तक ये मसाले में सेल ना छूट जाए एक चमस मैं कीचन किंग डालूँगी आपके पास वो तो डाल दो नहीं है तो कोई बात नहीं किचन किंग से फरस्वाद अच्छा आते हैं मैं इसको दो मिनट दो में मसाले को ढखके पकाऊंगी क्योंकि छीचे बार बार उर के पर रहे हैं अब मैं ढखकन हटा के चेक करूंगी हमारे मसाले पक गए कि नहीं कर दोस्तों मारे मसाले कितना सा भूंदे कितना हो चुक्या है मसाला मेरे को मसाला भूंदे पांच मिनट लग गया है पांच से साथ मिनट हमारा मसाला जितना भूंदेंगे उतना स्वादी श्रबजी बनेंगे अचल आते हैं एक मिनट आप पकाऊंगी अब मेरा मसाला भूंदे है मैं इसमें डालोंगी फिरोजन मत्र आप ऐसे वाले मत्र लो तो 2-3 मिनट के लिए वाल लो फिरोजन मत्र को बालने के जरूरत नहीं पड़ते है मैं इसमें डाल दूंगी आप मैं इसमें 200 ग्राम पनीर ली थी इसको छोटे-चोटे टुकरे में काट ली आप मैं वह डाल दूंगी इसको चला दूंगे थोड़ा समय पानी डालोंगी आप अपने हिसाब से तरी रह सकते हैं कम ज्यादा कि आपकार दूंगी इसको दो उबालाने के लिए पक्ने दूंगे आप सब्जी में उबालाएं मैं थोड़ा सा गरम मसला डाल दूंगे अधे चमस थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दूंगे इसको चलाते हो पकाऊंगे मैं इस मटर पनीर में किरीम नहीं डाली हूँ आप चाहे तो किरीम डाल सकते हैं अब देखे मेरी सब्दी कितने अच्छे बन के त्यार हो चुका है दोस्तों आज के मटर पनीर के रेश्पिक ऐसे लगे हैं अमाइन करके मेरे को बताना है